मार्स पर ढेर सारे ice caps मौझूद हैं, तो मार्स को terraform करने के लिए, हम उस पर series of thermonucleare explosion करके, वहां की ice caps पिखळा सकते हैं, जिससे मार्स का atmosphere भी गरम हो जाएगा, और वहां के ice caps पिखल कर, पानी का रूप ले लेंगे। अब ये आईडिया मेरा नहीं है, बलकि दुनिया और recorded history के सबसे रईस आदमी Elon Musk का है लेकिन क्या ये सच में इतना आसान है और क्या ऐसा करना वाकई logically safe है भी या नहीं वेल आज के इस वीडियो में हम इसी के उपर बात करने वाले हैं जरा सोच कर देखो हम इंसान और जितने भी geniuses है वो earth और उसकी population के demise को लेकर सिर्फ दो ही factors से डरते हैं पहला तो है climatic change जिसके बारे में हम लोग पहले भी कई बार बात कर चुके हैं और उसके effects भी हम आए दिन देखा करते हैं मगर दूसरा frightening factor है World War 3 बेल ये इसलिए नहीं कि तीसरे विश्वियुद में करोडों लोगों की जान जाएगी या economies collapse करेंगे या फिर देश बरबाद हो जाएगे बलकि इसलिए क्योंकि इस बात में कोई दोराई नहीं है कि अगला विश्वियुद शुरू चाहे कभी भी हो किसी भी कारण से क्यों ना हो पर उसका अंत nuclear weapons के इस्तमाल से ही होगा अगर किसी एक देश ने भी World War 3 में nuclear weapons चलाए तो बाकी के देश भी जवाब देने के लिए ऐसे weapons ही use करेंगे और इसी chain of nuclear weapons से फैलेगी इतनी radiation कि उससे survive कर पाना इंसानों के लिए almost impossible हो जाएगा सोचे अगर हम लोग अपने current ग्रह में nuclear weapons को लेकर इतना tense रहते हैं तो अपने future home के लिए तो हमें और सतर्क रहना चाहिए मगर क्या ये idea वाकई इतना ridiculous है इतना बड़ा empire बनाने वाले billionaire ने आखिर कुछ ना कुछ तो सोचाई होगा So the question is कि आखिर Elon Musk का logic था क्या जिसे लोग misinterpret कर गए उसके counter में दिये गए valid arguments क्या थे देखो कोई भी argument present करने से पहले हमें clearly ये समझना चाहिए कि मुद्दा है क्या तभी तो ये पता चलेगा कि उसके सामने रखेगे counter arguments valid है भी कि नहीं तो देखो हुआ क्या कि जब 9 सितंबर 2015 की रात Elon Musk the late show with Stephen Colbert में गहे थे तो show host करने वाले Stephen ने उनसे कहीं सवाल पूछे जिनमें से उन्होंने एक सवाल ये पूछा था कि वो Mars को Earth-like planet बनाने के अपने सपने को कैसे साकार करेंगे Now here comes the catch Elon Musk ने ये पहले ही clarify कर दिया था कि अगर हमें Mars को terraform करना है तो हमें उसे गरम करना होगा जिसके बीच जब Stephen ने ये पूछा कि initially क्या humans वहाँ dome-like structure में रहेंगे तो Elon Musk ने भी यहाँ पर यही accept किया कि हाँ जब हम इनसान वहाँ पहुंचेंगे तो हमें तब तक dome-like structure में रहना होगा जब तक हम धीरे धीरे वहाँ के environment को habitable नहीं बना लेते अब आता है वो पल जिसको लेकर criticism शुरू हुआ था देखो Stephen यहाँ खुद सामने से ये पूछते हैं कि आखिर Elon Musk कैसे Mars को गरम करेंगे और ऐसा करने में कितना समय लगेगा जिसका जवाब Elon instantly तो नहीं देते मगर जब Stephen उन्हें insist करते हैं तब finally Elon बोलते हैं कि ऐसा करने के दो रास्ते हैं पहला ज़्यादा quicker है और दूसरा slower है conversation moved on और तब Elon अपना argument explain करते वे बताए कि slower approach तो ये है कि हम ज़्यादा greenhouse gases को अपने red neighbor में release करें जिससे कि greenhouse gases heat को trap करके मार्स को पहले से ज़्यादा गरम बना सके और faster approach ये रहेगा कि हम लोग martian poles पर सीधा nuclear weapons छोड़ते जिससे कि उनके फटने से release होने वाली extreme heat के कारण मार्स को गरम किया जा सके वेल इन दोनों ही तरीकों को सुनने के बाद ऐसा जरूर लगता है कि हाँ इन दोनों ही approaches से मार्स को terraform किया जाना आसान होगा बट remember the quote कि ये दोनों approaches सिर्फ मार्स के minus 60 degree Celsius के shivering temperature को थोड़ा सा गरम करने के लिए ना कि उसे terraform करने के लिए अब बात करेगर slower approach की जो की है मार्स पर greenhouse gases release करने की तो इससे as such terraforming goal के लिए कोई इतना बड़ा negative barrier नहीं create होता जिससे कि मार्स पर long term side effects देखने को मिले मगर nuclear approach में ऐसा नहीं है देखो nuclear weapons इस्तमाल करके greenhouse gases के comparatively मार्स को जल्दी जरूर गरम किया जा सकता है पर इस तरीके में ऐसे धेर सारे risks से exist करते हैं जिसे आए दिन आइधर environmentalists या फिर कई सारे researchers और वैज्यानिक ऐसे counter argument पेश करते रहते हैं जिनके बारे में अब हम आपको बताने वाले हैं देखो सबसे पहला और सबसे बड़ा critical acquisition है nukes की radiation अब no doubt nukes को martian poles पर detonate करने से ice caps और surface rocks में मौझूद पानी liberate यानि की आजाद हो जाएगा पर इनी nuclear weapons से फैलेगी धेर सारी radiation जिसे trap करने का कोई भी source Mars पर available नहीं है एक और बात ये है कि Earth पर atmosphere की मौझूदगी के चलते nuclear weapons के effects एक range के बाद ना थमने लगता है और फिर negligible हो जाता है मगर Mars के atmospheric layer तो ना जाने कब से उड़ चुकी है जिस वज़े से वहाँ nukes detonate करने के बाद एक बहुत बड़ा chance है कि उस nuclear weapon का radiation effects रुकने का नाम ही ना ले और पूरा planet irradiate कर दे making it even more inhabitable for humans चलो radiation भी कभी ना कभी तो खतम होगी ही ऐसे बहुत से लोगों का argument होगा बड़ अगेन Mars धर्ती से बहुत जादा डिस्रेंट है देखो Earth पर हुए deadliest nuclear attack Hiroshima पर explosion के 60 days और Nagasaki पर explosion के 47 days बाद तक maximum radiation effect रहे थे जबकि वहीं अगर after effects की बात की जाए तो NCBI के official website के data के अनूसार initial 1950s तक ही रहे थे सोचिए Earth जैसे active atmosphere होने के बाद जब radiation 60 days तक अपने maximum stage और 5 साल तक अपने after effects दिखा रही थी तो मार्स के लिए तो ये अंदाजा दिया जाता है कि वहाँ ऐसी nuclear bombardment के बाद कई decades यानि कई दशकों तक लग जाएंगे radiation को humans के हिसाब के acceptable level तक आने में मेनिकि ना सिरी faster approach बहुत ज़्यादा harmful है बलकि terra formation के लिए fast भी नहीं है जैसा कि Elon Musk मान रहे थे क्योंकि radiation को अगर acceptable level आने में ही decades लग जाएंगे तो इसका मतलब यही हुआ ना कि वहाँ पर human expedition भी नहीं बेज़े जा सकेंगे turning all these efforts to just a waste additionally एक और बहुत बढ़ा risk है जो कि nuclear approach के साथ associate किया जाता है and that is nuclear winter nuclear winter basically multiple nuclear detonation के after effects को describe करने वाली एक ऐसी theoretical situation है जिसे काफी strongly support किया जाता है इस theoretical situation के हिसाब से ना multiple nuclear detonation से किसी भी surface से planet की धेर सारी dust एक साथ ऊपर उठ सकती है जो अगर बहुत large scale पे हुआ तो possibly वो dust atmosphere में settle down होकर इतने dense cloud की भी formation कर सकती है जिनके घनतव के बीच से sunlight भी पास नहीं हो पाएगा Now as we all know कि किसी भी planet को गरम करने में sunlight कितना crucial role play करती है वोपर से Mars तो वैसे ही already बहुत ठंडा है तो अगर ऐसे ही conditions nuke explosion के बाद Mars पर बनीना तो कहीं ऐसा ना हो जाए कि हम लोग उसके temperature को गरम करने के चकर में उल्टा उसे और ज्यादा ठंडा करने के deriding factor बन जाए Although ये बात भी सच है कि Mars का atmosphere उतना थिक और dust trap करने वाला नहीं है जितना की पृत्वी का है मगर कब कौन सी unaccepted force किस unbelievable result का कारण बन जाए ये हम सैकडो बार space science के history में देख चुके है देखो nuclear approach एक बहुती dumb idea है जिससे आप चाहे कितने ही simulations में या फिर कितने ही तरीके से क्यों ना judge कर ले ये idea as a result harmful और पहले से ज़्यादा delay वाला ही feel होता है जो हमारे terra formation के goal में barriers ही डालेगा और कुछ नहीं तो क्या इसका मतलब ये है कि मार्स को terraform ही नहीं किया जा सकता तो वेल ऐसा भी नहीं है देखो ऐसे बहुत से non nuclear methods है जिनकी मदद से मार्स को एक earth 2.0 में convert करना possible है बस जैसा कि पहले ही coat किया जा चुका है ये approach is काफी slow है और example greenhouse gases को मार्स में release करने वाला idea जो भले ही धीरे असर करेगा पर effective result जरूर देगा और देखो जल्दी का काम तो होता ही शैतान का है ऐसा quicker solution भी किस काम का जो पूरा planet ही destroy कर दे इससे अच्छा हमें एक समय पर एक step लेना चाहिए as we all know all the great things in the world takes time बसे यहां पर आप थोड़ा सा time निकाल कर हमारे इस वीडियो को like कर सकते हो आपके एक like से हमें काफी motivation मिलता है आपके लिए interesting videos बनाने में और साथ ही साथ चैनल के subscribe बटन को भी जरूर दबा लेना अब देखो दोस्तों जब तक इसमें समय लगेगा तब तक आपको कुछ नहीं करना बस अपने current home को secure रखना है छोटे छोटे steps लेके energy conserve करके और जितना हो सके यहां पे उतना कम greenhouse gases release करके क्या पता हमारे यह छोटे से steps humanity और earth को इतना sustainable बना दे कि हमें earth 2.0 ढूड़ने की जरूरत ही ना पड़े हलांकि ऐसा सिरिफ एक non-nuclear तरीका नहीं है जिसे कि Mars को terraform किया जा सकता है बलकि और भी कई सारे methods है जैसे कि asteroids manipulate करना, thrusters use करना वगेरा वगेरा और अगर आप ऐसे ही non-nuclear methods to terraform Mars पर एक interesting वीडियो देखना चाते हो न तो हमें नीचे comment करके जो बताना अगर आपके comments ज्यादा हुए तो मैं इस topic पर definitely एक वीडियो लेकर रहा हूँगा वैसे दोस्तो अगर आप भी Antrix TV के पक्के वाला फैन हो और आप हमें support करना चाते हो तो आप हमारे merchandise को खरीद कर हमें support कर सकते हो नीचे shop वाले link पे आपको हमारे सारे t-shirts और hoodies दिख रहे होंगे उनने खरीद कर आप हमें support कर सकते हो आपके एक छोटे से support से Antrix TV सब के जाहे हिल